दोस्तों हैप्पीएस्ट माइंड का शेयर लगातार करेक्शन मोड में चल रहा है। 1500-1600 के ऑल टाइम हाई के बाद आज ये शेयर 900 से 1000 रुपए के बीच में ट्रेड कर रहा है। तो आज दोस्तों हम लोग हैप्पीएस्ट माइंड के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। देखेंगे पहले ब्रीफली कि ये कंपनी काम क्या करती है, मेजर रेवेन्यू अपना कहां से डिराइव करती है, उसके बाद इसके फंडामेंटल से देखेंगे इसकी ग्रोथ कैसे दिखती है, प्रॉफिट के मार्जिन वगैरह कैसे दिखते हैं, टेक्निकली देखेंगे कि कहां पे इसका अच्छा सपोर्ट दिखता है, और एंड में आप बात करेंगे कि क्या मेरे हिसाब से आपको इस प्राइस पे इस शेयर में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। तो आइए दोस्तों देख लेते हैं ये वीडियो। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना डीमैट अकाउंट नहीं खुलवाया है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जाकर खुलवा सकते हैं। अब हम बात करते हैं अगर हैप्पीएस्ट माइंड की सबसे पहले कि ये कंपनी काम क्या करती है। तो सिंस ये एक आईटी कंपनी है तो ये आईटी से रिलेटेड अलग-अलग सर्विसेज प्रोवाइड करती है अलग-अलग क्लाइंट्स को, जिसमें से मेन तीन सर्विसेज ये प्रोवाइड करती है। एक तो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की, दूसरा इंफ्रास्ट्रक्चर सिक्योरिटी, और तीसरा इसकी जो कम, जो काम आ जाता है वो है प्रोडक्ट इंजीनियरिंग सर्विसेज। तो ये तीन ब्रॉड सर्विसेज हैं जो ये प्रोवाइड करती है। इन सर्विसेज के अंदर ये और भी बहुत सारी सब सर्विसेज प्रोवाइड करती है। तो ये बेसिकली एक सर्विस आईटी से रिलेटेड कंपनी है जो अलग-अलग सर्विसेज अपने क्लाइंट को प्रोवाइड कर रही है। इसका आईपीओ 2020 सितंबर में आया था और अच्छी खासी रिटर्न इसने अपने आईपीओ से लेकर अभी तक यहां पर इन्वेस्टर्स को जनरेट करके दी है। अगर आप सर्विसेज की बात करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं कि ये सेक्टर किन सेक्टर्स को मेजरली प्रोवाइड करती है वो भी यहां पर लिखा हुआ है। बीएफएसआई, एडुटेक, हाईटेक, उसके अलावा मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रियल कंपनीज को, रिटेल इंडस्ट्री को, ट्रैवल एंड हॉस्पिटैलिटी सेक्टर को ये अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करती है। तो अगर हम सर्विसेज की बात करें तो blockchain, cloud, BPM and integration, security, ये सारी जो बातें हैं ये डिजिटल बातें हम कर रहे हैं। सिक्योरिटी की अगर बात करते हैं तो डेटा सिक्योरिटी और इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर हम बात करते हैं तो डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर ये प्रोवाइड करती है। ये चीज मुझे उम्मीद है आपको क्लियर हो गई होगी। उसके अलावा इंटरनेट ऑफ थिंग्स, ऐसे करके बहुत सारी अलग-अलग ये इंटरनेट रिलेटेड सर्विसेज क्लाइंट्स को प्रोवाइड करती है। अगर हम बात करें इसकी रेवेन्यू की, जो अलग तीन सेक्टर्स हमने इसके बताए थे, तो आप सबसे ज्यादा जो इसका बिजनेस है वो प्रोडक्ट इंजीनियरिंग सर्विसेज से यहाँ पर जनरेट होता है 46% के आसपास। उसके बाद आ जाता है 29% पे डिजिटल बिजनेस सॉल्यूशन, और सबसे आखिरी में infrastructure management and security services जो 21% यहाँ पर पार्ट प्ले करता है। तो प्रोडक्ट इंजीनियरिंग सर्विसेज की अगर हम बात करेंगे तो इसमें आपके जो किसी भी कंपनी के अलग अलग प्रोडक्ट्स लॉन्च होते हैं, उसमें अगर उनको कोई चेंजेस कराने हैं, प्रोडक्ट्स ऑनलाइन करने हैं, तो उन सब टाइप के कामों में ये हेल्प करती है। डिजिटल बिजनेस सॉल्यूशंस में अलग अलग जो कंपनीज की रिक्वायरमेंट है बिजनेस को डिजिटल लाने की, उसके लिए ये हेल्प करती है। और इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट और सिक्योरिटी सर्विस में डेटा को मैनेज करती है और डेटा से रिलेटेड जितनी भी सिक्योरिटी है, जो इंटरनेट से रिलेटेड सिक्योरिटी सर्विसेज हैं, वो ये कंपनी यहाँ पर प्रोवाइड करती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको एक ब्रीफ अंडरस्टैंडिंग मिल गई होगी कि हैप्पीएस्ट माइंड बेसिकली काम क्या करती है। आईटी कंपनी तो है, लेकिन आईटी में कैसा, किस टाइप की ये काम करती है। अब अगर हम बात करते हैं वर्टिकल वाइज, तो सबसे ज्यादा जो ये यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा है 23% ये एडुटेक को प्रोवाइड करता है। एडुटेक सेक्टर को ये सबसे ज्यादा अपनी सर्विसेज यहाँ पर प्रोवाइड कर रही है। अब अगर आप देखेंगे जितनी भी ये एडुटेक, हाईटेक ये कंपनीज हैं, उनको सर्विसेज, उनका जो मेन बिजनेस है वो सारा आईटी बेस्ड ही यहाँ पर चल रहा है। तो ये कंपनीज जितनी भी ये आईटी कंपनीज हैं उनसे हेल्प लेती है। तो एडुटेक सेक्टर को ये काफी अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। हाईटेक सेक्टर से भी 17% रेवेन्यू जनरेट हो रहा है। उसके अलावा रिटेल सेक्टर हो गया, बीएफएसआई, इंडस्ट्रियल, ये मेजरली सेक्टर्स हैं जिनसे ये अपना रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं। और अगर हम और उसकी बात करते हैं तो आप देखेंगे डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर क्लाउड से 45% रेवेन्यू जनरेट हो रहा है। सेस सर्विसेज से ये 21% रेवेन्यू जनरेट कर रही है। सिक्योरिटी सर्विस से 11% रेवेन्यू जनरेट कर रही है। एनालिटिक्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की सर्विसेज से 11% रेवेन्यू है। वहीं इंटरनेट ऑफ थिंग्स से यहाँ पर इसको 6% रेवेन्यू जनरेट हो रहा है। सबसे ज्यादा रेवेन्यू इसका अमेरिका से जनरेट होता है 65.7%। तो ये एक थोड़ा आप अगर कंपनी के बारे में समझते हैं तो ये एक रिस्क है कि बहुत ज्यादा जो इसकी डिपेंडेंस है वो अमेरिका पे यहाँ पर देखने को मिल रही है रेवेन्यू के लिए। उसके अलावा जो पैसा है वो ये यूरोप, इंडिया और रेस्ट ऑफ वर्ल्ड से जनरेट कर रहा है। तो ये एक रिस्क है अगर आप इस कंपनी में इन्वेस्ट करने के बारे में यहाँ पर सोचते हैं। और अगर आप दूसरे रिस्क की बात करें तो वो आ जाता है रेवेन्यू कंसंट्रेशन का रिस्क। जो इसका 60% रेवेन्यू है वो टॉप 20 क्लाइंट से जनरेट होता है। तो ये भी एक रिस्क है जो आपको समझ के चलना है। टोटल 38 कस्टमर्स इसके पास हैं जो 1 मिलियन डॉलर से ज्यादा की इसकी बिलिंग है जिन कस्टमर्स को। तो यहां पर टॉप 20 जो क्लाइंट्स हैं उन पे बहुत ज्यादा डिपेंडेंट ये हो चुका है। वो चीज आपको एक बार यहां पर समझ के चलनी है। तो ये हमने यहां पर डिस्कस किया था डिटेल में। यहां पर इंडस्ट्री ग्रुप आ रहा है, आप देख सकते हैं लगातार एडुटेक सेक्टर इसको क्वार्टर ऑन क्वार्टर अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट करके दे रहा है 26%, हाईटेक से 17%, बीएफएसआई से 13.7%।
उसके अलावा ट्रैवल मीडिया एंड एंटरटेनमेंट से भी 13.7 परसेंट। तो ये मेजरली यहां से अपना जो रेवेन्यू है वो जनरेट कर रहा है, जो कि एक स्टेबल यहां पर चीज देखने को मिल रही है। वहीं दोस्तों जैसे कि हमने अभी बात की थी, जो इसका रिस्क है यूएस से रिलेटेड कि 65.7 परसेंट जो इसका रेवेन्यू है वो यूएसए से जनरेट होता है। लेकिन एक इसमें अच्छी बात क्या है कि ये कंपनी धीरे धीरे जो अपनी डिपेंडेंस है यूएसए पे वो कम कर रही है। 2020 फाइनेंशियल ईयर में 77.5 परसेंट रेवेन्यू इसका यूएसए से जनरेट होता था, जो अभी कम होके 65.7 आ गया है। तो ये एक पॉजिटिव बात इस कंपनी की है। और जैसे हम कस्टमर कंसंट्रेशन के रिस्क पे बात कर रहे थे, यहां पर आप देखेंगे सिर्फ एक कस्टमर इसके पास है जिसकी बिलिंग 10 मिलियन डॉलर से ज्यादा की है। तो अगर एक ये कस्टमर चला जाता है तो इस कंपनी को भारी नुकसान हो सकता है। एक साल में 10 मिलियन डॉलर का सीधा इसको नुकसान होगा। तो ये एक बहुत ज्यादा रिस्क इस कंपनी के ऊपर आ जाता है। अगर ये धीरे-धीरे अपने क्लाइंट नहीं बढ़ाएगी 10 मिलियन से ज्यादा वाले, तो एक क्लाइंट पे डिपेंडेंस हो जाएगी। और अगर आप मान लीजिए अगले क्वार्टर या अगले से अगले क्वार्टर में ये न्यूज आ जाती है कि वो क्लाइंट इसका चला गया, तो कंपनी के शेयर को भारी गिरावट उस वक्त देखने को मिल सकती है। और अगर आप यहां पर देखेंगे, चाहे आप फाइनेंशियल ईयर 20, 21, 22 तीनों की बात करें, तो सिर्फ एक क्लाइंट ही 10 मिलियन डॉलर से ज्यादा का चल रहा है। तो वो चीज एक थोड़ा यहां पर रिस्क जनरेट करती है इस कंपनी के बारे में अगर हम यहां पर बात करते हैं, तो वो चीज आपको यहां पर समझ के चलनी है। अगर रिसेंट विंस की यहां पर बात करते हैं तो यहां पर आप देखेंगे यूरोपियन यूनियन के मल्टीनेशनल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के लिए यहां पर ऑटोमेशन फ्रेमवर्क और डेवलपमेंट ऑपरेशन प्रोजेक्ट यहां पर इसने विन किया है। उसके अलावा यूएस फैशन रिटेलर के लिए भी इसने सिक्योरिटी सर्विस पार्टनर बनने का एक यहां पर जो कॉन्ट्रैक्ट है वो जीता है। उसके अलावा अमेरिका में दोबारा एक डेटा सेंटर ऑटोमेशन का इसने काम जीता है। तो बेसिकली मुझे उम्मीद है कि आपको ये एक फेयर आइडिया मिल गया होगा कि काम किस टाइप का ये कंपनी यहाँ पर करती है, किस टाइप की सर्विसेज यहाँ पर प्रोवाइड करती है। अब चलिए दोस्तों चलते हैं और इसके फंडामेंटल्स देख लेते हैं, इसके रीसेंट रिजल्ट देख लेते हैं और इसके टेक्निकल्स देख लेते हैं, कहां सपोर्ट लेवल ज्यादा अच्छा दिखता है। अब दोस्तों अगर हम इसके फाइनेंशियल्स पे यहां पर बात करते हैं तो रिसेंट में मार्च 2022 में इसने जो रिजल्ट पेश किए हैं उसकी अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर इंक्रीमेंट देखने को मिला है सेल्स में। मार्च 2022 में 287 करोड़ के आसपास की सेल इसकी है, दिसंबर 21 में 266 करोड़ के आसपास थी। तो सेल में इंक्रीमेंट देखने को मिला है, लेकिन बहुत ज्यादा इंक्रीमेंट नहीं देखने को मिला है, 5-7% के आसपास का यहाँ पर इंक्रीमेंट देखने को मिला है। ऑपरेटिंग मार्जिन्स की बात करें तो लगातार पिछले कई क्वार्टर्स में ऑपरेटिंग मार्जिन्स इसने अपने अच्छे किए हैं, 26% के आसपास ऑपरेटिंग मार्जिन्स इस वक्त इसके चल रहे हैं। तो ऑपरेटिंग मार्जिन्स इसके काफी अच्छे यहां पर देखने को मिल रहे हैं। लेकिन IT sector में जो एक दिक्कत आ रही है, जो हर कंपनी को फेस करने को मिल रही है, एट्रिशन रेट, और यहां पर जो एम्प्लॉय कॉस्ट है वो भी लगातार बढ़ रही है। तो हो सकता है आने वाले टाइम में ये भी एक रिस्क आपको समझकर चलना है कि हो सकता है आने वाले टाइम में इनकी भी एम्प्लॉय कॉस्ट बढ़ जाए और उसकी वजह से इनके जो मार्जिन्स हैं वो कम हो जाए। प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करेंगे तो अच्छी खासी इंक्रीमेंट यहाँ पर देखने को मिल रही है, 60 करोड़ से 81 करोड़ यहाँ पर हो गया है। लेकिन उसमें अगर आप देखेंगे अदर इनकम 9 करोड़ के आसपास बढ़ी है, तो रियल अगर आप देखेंगे लगभग 10 टू 20% की इंक्रीमेंट प्रॉफिट बिफोर टैक्स में भी देखने को मिल रहा है। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में अच्छी इंक्रीमेंट है अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखते हैं। वहीं अगर आप ईयर ऑन ईयर भी देखते हैं तो भी अच्छी खासी यहाँ पर इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। मार्च 2021 में 208 करोड़ के आसपास का इसकी सेल थी और प्रॉफिट 37 करोड़ था। तो चाहे आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें, ईयर ऑन ईयर देखें, इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है। वहीं अगर हम दोस्तों ओवरऑल सेल्स ग्रोथ पे बात करते हैं तो सेल्स ग्रोथ अच्छी दिख रही है 3 सालों में, 5 सालों में, 10 सालों में, 1 साल में। वहीं प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें 10 साल, 5 साल, 3 साल, हर पीरियड में काफी अच्छी प्रॉफिट ग्रोथ और सेल्स ग्रोथ दोनों ही यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो वो चीज के एंगल से अच्छा दिख रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी भी काफी अच्छी है, सिंस IT companies है, IT companies की return on equity, return on capital employed generally अच्छा ही देखने को मिलता है। तो यहाँ पर भी अच्छा खासा यहाँ पर रिटर्न ऑन इक्विटी देखने को इस वक्त मिल रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न पे इसकी बात कर लेते हैं तो शेयर होल्डिंग में यहाँ पर आप देखेंगे तो लगातार पब्लिक का जो शेयर होल्डिंग है वो इसमें बढ़ रही है। 32% हुआ करती थी सितंबर 22-20 में, जो अभी बढ़ के 36% के आसपास हो गई है। डीआईआईज लगातार सेलिंग कर रहे हैं, आप देखेंगे 1.48% के आसपास यहाँ पर सेलिंग कर करके यहाँ पर आ चुका है। जो 7% हुआ करता था डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर का, वो काफी कम इस वक्त हो गया है और यही एक रीजन है जिसकी वजह से इसका शेयर लगातार करेक्ट हो रहा है। फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने अभी भी इस कंपनी पर भरोसा उतना ही दिखाया हुआ है, लगभग 6.29%। तो जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो इस कंपनी में सेलिंग कर रहे हैं लगातार, जिसकी वजह से यहाँ पर इसमें ये सेलिंग देखने को मिल रही है, इतनी गिरावट देखने को मिल रही है। और अगर हम रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करते हैं, अच्छी है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी अच्छी है। स्टॉक का जो प्राइस टू अर्निंग रेशो है वो बहुत ज्यादा है और उसके अलावा बुक वैल्यू सिर्फ 45 की है, तो प्राइस टू बुक रेशो भी काफी ज्यादा है। तो वैल्यूएशंस के हिसाब से अगर आप देखेंगे थोड़ा हायर साइड पे ये अभी भी इस वक्त लग रहा है, 74 की पीई रेशो है। और अगर आप देखेंगे ऑल टाइम हाई इसका 1581 रहा है, तो अपने ऑल टाइम हाई से 600-700 रुपए के आसपास ये कम हो चुका है। 40 टू 45% की करेक्शन ये अपने ऑल टाइम हाई से ऑलरेडी दिखा चुका है। उसके बाद भी थोड़ा मार्केट कंडीशंस के हिसाब से जो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशो है वो थोड़ा ज्यादा लगता है। वो अगर हम इसके की लेवल्स की बात करें तो कंपनी का जो ये शेयर है ये अभी अपने की लेवल्स पे है। 950 से 1000 के बीच में काफी अच्छा सपोर्ट लेवल यहाँ पर इसने दिखाया है। यहाँ पर देखिए आप 944 से घूमा था, देन 950 से घूमा था, इस वक्त यहाँ पर भी 1000 से के ऊपर काफी अच्छा सपोर्ट, काफी अच्छे टाइम तक इसने ट्रेड किया है। तो 940 950 के आसपास अच्छा सपोर्ट लेवल है और ये अभी 900 के आसपास गया था, तो घूम के फिर उसी प्राइस पे आने की कोशिश कर रहा है। फंडामेंटली काफी अच्छी कंपनी है, कंपनी में कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है, अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है।
अच्छी फंडामेंटल्स हैं, जो इसकी मैनेजमेंट है वो भी काफी अच्छी है, तो उस एंगल से फंडामेंटली एक अच्छी कंपनी है। बस जो एक दिक्कत इस कंपनी के साथ है वो हाई पीई रेशो है, जो थोड़ा डाउटफुल करती है कि क्या इन लेवल्स पे इसको खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। लेकिन मुझे फिर भी लगता है कि ये एक अच्छे लेवल्स हैं जिसमें आप इस कंपनी को थोड़ा-थोड़ा करके बाय करने के बारे में सोच सकते हैं। मिड कैप आईटी स्पेस में ये शेयर काफी अच्छा मुझे लगता है। लेकिन दोस्तों जैसे कि मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि मेरी कोई भी वीडियो इन्वेस्टमेंट की एडवाइस नहीं देती है, सारी वीडियोज मैं एजुकेशनल पर्पस के लिए ही बनाता हूं। आप किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर बात कर लें। उम्मीद करता हूं इस वीडियो से आपको इस कंपनी के बारे में और ज्यादा डिटेल में समझने का मौका मिला होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें। धन्यवाद।